नमस्कार, N.I.O.S. के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं डॉक्टर रश्मी अग्रवाल, किच्छाइवं सैवध विज्ञान संकाय, महात्मा ज्योतिवाफुले, रोहेलकन विश्विद्याले बरेली से, आप सबका अभिनंदन करती हूँ आज हम चर्चा करेंगे D.L.A. पाठिक्रम 506 के प्रक्रण व्यक्तित्यु के प्रकार एवं शीलगुन सिध्धान्त पर इस विशापर चर्चा करने के लिए विशेशग्य के रूप में हमारे साथ मौझूद है डॉक्टर ज्योति पांडे, रोहेलकन विश्विद्याले बरेली से मैडम, मैं आपका अपने स्टुडियो में बहुत स्वागत करती हूँ घंदे बाद मैडम अगले कुछ मिन्टों में हम डॉक्टर ज्योति पांडे से सीखेंगे कि व्यक्तित्व कितने प्रकार का होता है और इसमें कौन-कौन से शीलगुण होते हैं मैडम कृपिया हमारे छात्रों को आप बताएं कि व्यक्तित्व कितने प्रकार का होता है जी रश्मिजी व्यक्तित्व के प्रकार सिद्दान्त सबसे प्राचीन सिद्दान्तों के अंतरगत माने जाते हैं जिसमें व्यक्तियों को उनके शील गुणों के आधार पर वर्गी करत करके विभिन विभिन प्रकारों में वर्गी करत किया गया है यहां प्रकार शब्द से हमारा तात परे व्यक्तियों का एक ऐसा वर्ग है जिनके गुण आपस में एक दूसरे से मिलते हों जैसे यदि कोई व्यक्ति सामाजिक है तो उसके सम्हूं वर्ग में वही व्यक्ति शामिल होंगे जो उसी के समान सामाजिक गुणों से युक्त है इस संबंध में प्रकार से दानतों का मनोवे ज्यानिक, शारीरिक और सामाजिक वर्गों के अंतरगत विभिन्द प्रकार से वर्गी करण किया गया है सबसे प्रथम वर्गी करण हिपोक्रेट्स द्वारा किया गया है जो शरीर द्रव्यों के आधार पर है शरीर में चार प्रकार के द्रवे पाये जाते हैं पीला पित, काला पित, रक्त एवं कफ जिस व्यक्ति में इन में से किसी भी पित की प्रधानता होती है उसके व्यक्तित में उसी के समान शील गुणों का विकास होने लग जाता है जैसे यदी व्यक्ति में पीले पित की अधिक्ता है तो इस प्रकार के व्यक्ति सामानता तनाव युक्त रहते हैं, तुनक मिजाज होते हैं, बेचैन रहते हैं, तथा गुसेल भी होते हैं दूसरा प्रकार है काला पित, जिन व्यक्तियों में काले पित की अधिक्ता पाई जाती है, वे सदैव उदास रहते हैं, जीवन के प्रती निराशा भाव रहते हैं, और जहां भी जाते हैं, वही निराशा भाव प्रसारित करते रहते हैं रक्त, पित्त की प्रधानता वाले व्यक्ति सदयव प्रसंद रहते हैं, खुश मिजाज रहते हैं तथा आशावादी द्रश्टिकोंड से युक्त होते हैं ऐसे व्यक्ति स्वैम भी खुश रहते हैं और अपने आसपास के वातारण में भी खुश मिजाजी का व्यभार रखते हैं अगला प्रकार है कफ जिन व्यक्तियों में कफ की अधिक्ता पाई जाती है वे व्यक्ति सामानेता शांत रहते हैं निश्किरे रहते हैं तथा इन में भावनाएं शूने रूप से ही पाई जाती हैं द्वित्य वर्गी करण है शारीरिक सनरचना के आधार पर जिसमें दो प्रकार के वर्गी करण हमारे समक्ष मनवज्ञानी को द्वारा दिये गए जिसमें क्रेश्मर द्वारा एक वर्गी करण दिया गया तथा एक शेल्डन द्वारा वर्गी करण दिया गया क्रेश्मर द्वारा व्यक्तित्व को चार प्रकारों में बाटा गया इस्थूल काय प्रकार, क्रेश्ट काय प्रकार, पुष्ट काय प्रकार तथा विशाल काय प्रकार इस्थूल काय प्रकार वाले व्यक्तियों का कद छोटा होता है इनका शरीर भारी होता है इनका शरीर गोलाकार होता है इनकी गरदन छोटी होती है लेकिन इनकी सबसे बड़ी विशेशता होती है कि ये खुश मिजाज रहते हैं और खाने पीने संबंधी बातों में रुची रखते हैं क्रेश काय प्रकार के व्यक्ति थोड़े से दुबले पतले होते हैं शरीत की सरचना और मास्वेश्या पूरी तरह से विकसित नहीं होती हैं तनाव फून रहते हैं सामाजिक्ता से थोड़ा दूर रहते हैं और किसी की तथे एवं बातों को स्विकार करना पसंद नहीं करते ह क्रेश्मर के इसी वर्गी करण के अंतरगत तीसरा प्रकार है पुष्टकाय प्रकार पुष्टकाय प्रकार के व्यक्तियों का शरीर सौष्ठव, संतुलित होता है, सुडौलाकार होता है इसकी वज़े से ये समाज में आसानी से अनुकूलन कर लेते हैं तथा सामाजिक रूप से प्रतिष्ठित वर्ग के अंतरगत ही माने जाते हैं इन तीनों प्रकारों के अंतरगत, जिनमें उप्रोक्त तीनों प्रकार के मिले जुले गुड पाये जाते हैं वो सभी विशालकाय प्रकार के अंतरगत क्रेश्मर द्वारय रखे गए हैं इसी वर्गी करण के अंतरगत दूसरा वर्गी करण है शेल्डन के द्वारा जो 1940 में प्रसूत किया गया शेल्डन ने व्यक्तियों के तीन प्रकार के व्यक्तितों बताए हैं एंडोमार्फी, मैसोमार्फी और एक्टोमार्फी एंडोमार्फी विशेष्टाओं वाले लोग मोटे, नाटे तथा खुश मिजाज रहते हैं यहें खाने पीने में और बातचीत करने में समाजिक होने में बहुत अधिक रुची दिखाते हैं जबकि मैसोमार्फिक विक्टितों वाले लोग खिलाडियों के समान होते हैं, इनका शरीर सुगठित होता है तथा इनमें जोखिम लेने की शम्ता भी बहुत अधिक रहती हैं तीसरे प्रकार के व्यक्तितों वाले व्यक्ति हैं एक्टोमार्फी व्यक्ति लंबे और दुबले होते हैं ये सामाने तोर पे संकोची भी होते हैं और लोकों से मिलना जुलना पसंद नहीं करते तथा साधारणता एकांत वास करना अधिक पसंद करते हैं इसी क्रम में एक और वर्गी करण प्रस्तुत किया गया है इस प्रेंगर के द्वारा इस प्रेंगर के द्वारा प्रस्तुत वर्गी करण सामाजिक्ष गुणों पर आधारित है जिसके अंतरगत उन्होंने छे प्रकार के व्यक्तित्तों वाले व्यक्ति बताए प्रथम है सैद्धान्तिक वे व्यक्ति जो नियमों और कानूनों का पालन करे आदर्शवादी हूँ वे सभी सैद्धान्तिक व्यक्तितों वाले व्यक्ति माने जाते हैं दूसरे प्रकार के व्यक्ति हैं धार्मिक यानि जो धर्म कर्म में रुची रहते हैं तथा समाज में इस प्रकार के धार्मिक कारे को करने में अपना योगदान देते हैं जैसे पुजारी, महत्मा, आदी तीसरे प्रकार के व्यक्तितों वाले व्यक्ति हैं आर्थिक आर्थिक व्यक्तितों वाले व्यक्ति वो होते हैं जो प्रतेक कारे का निर्णे कहीं न कहीं आर्थिक आधार पर ध्यान और विचार करने के बाद ही लेते हैं जितने भी व्यापारी वर्ग के लोग हैं वो इसी प्रकार के व्यक्तितों वाले होते हैं चौथा प्रकार है राजनेतिक रूप में व्यक्तितों वाले जिनकी शाशन सत्ता इत्यादी में रुची होती है जैसे द्नेतागण वे सभी राजनेतिक व्यक्तितों वाले व्यक्ति कहलाते हैं जो व्यक्ति समाज से भी होते हैं के कारियों में रूची लेते हैं उन सभी व्यक्तियों का व्यक्तित्तों सामाजिक व्यक्तित्तों के रूप में माना जाता है और इसके अत्रिक्त अंतिम जो प्रकार बताया इस प्रेंगर के द्वारा वो है कलात्मक यनकी जिन व्यक्तियों की कला के छेत्र में रूची होती हें जो कला के किसी भी रूप से जुड़े हुए होते हैं वे सभी जो है वो व्यक्तितों वाले व्यक्ति माने जाते इसी के अंतरगत एक वरगी करण और दिया गया जो की मनोव्य ज्यानिक संधर्भों में दिया गया इसके प्रतिपादक कारल यूंग रहे जिनोंने व्यक्तित्तों को दो भागों में बाटा बहिर मुखी एवं अंतर मुखी बहिर मुखी व्यक्तित्तों वाले व्यक्ति यह थोड़ा सा एकांतवासी होते हैं समाज में घुलना मिलना पसंद नहीं करते तथा आत्म केंद्रित होते हैं चुकि इस ताथे की कुछ आलोचना हुई तो कारल यूंग के द्वारा एक तृत्य वर्गी करण भी प्रस्तूत किया गया कि कई व्यक्ति ऐसे होंगे जिनमें कुछ गुण तो बहिर मुखी व्यक्तितों वाले पाये जाएंगे और कुछ अंतर मुखी वाले तो ऐसे में वो व्यक्ति जिनमें दोनों प्रकार के गुण प किया गया है जो इस प्रकार इस शरीणी के अंतरगत प्रकार सिध्धांतों के अंतरगत चाहे शरीर गुण के अधहार पर हम बात कहिं के शारीड सामाझिक करणा है हम इसके अबर्थों हैं यह सभी प्रकार के दिये गए सिद्धान्त और इनका जो वर्गी करण है जैसी हमारी आवशक्ता है हम उसके अनुरूप इसका उपयोग कर सकते हैं तथा जह चात्रों का व्यक्तित्तु सहीुप में विक्सित कर सकते बहुत प्रकार बताए सब्買 अभब घ्रतर सब्द्द्य vendor सब्सक्राइब फिर तक हैं जबकि जो व्यक्तित्यों के शीलगूणों पर आधारिस सिद्धान थे वो इनसे बिलकुल भिन्न है जिसके प्रमुक प्रतिपादक G.W. Allport तथा R.B. Kettle आधी मनोव्य ज्यानिक रहे जिनों ने बताया कि शीलगूण एक ऐसी विशेष्टा है जिसके कारण व्यक्ति इस्थाई रूप से दूसरे व्यक्ति से भिन्न हो जाता है इसके अंतरगत व्यक्तित्यों के सभी मौलिक गूण समिलित होते हैं ये व्यक्तित्यों की सरचना का निर्मान करने में सहायक होते हैं, मापन योग्य होते हैं तथा विशिष्ट एवम चिर इस्थाई रूप में हमारे व्यक्तित्यों में विध्यमान रहते हैं विबिन मनोव विज्यानिकों के द्वारा शील गुणों पर शोद कारे किया गया और इसी संधर्ब में केटल के द्वारा कारक विश्वेशन का सिद्दान शील गुणों के संबंध में दिया गया जिसमें उन्होंने शीलगुणों का वर्गीकरण दो प्रकार से किया सतही शीलगुण एवं स्रोत्र अथ्वा मूल शीलगुण सतही शील गुणों से तातपरे, व्यक्तित्व की उप्री सतह पर विद्यमान उन गुणों से है जिने हम व्यक्ति के दैनिक अंतर्क्रिया में प्रदर्शित होते हुए देखते हैं ये व्यभार में इस्पष्ट रूफ से प्रधर्शित होते हैं तता इनका किसी भी प्रकार से कभी भी मापन किया जा सकता है। इसका सबसे बड़ा उधारण है परोपकारी होना, इमानदार होना, सत्यनिष्ठ होना आदी। यदी व्यक्ति अपने दैनिक अंतर क्रिया के दोरान, समाज में कभी भी कहीं इस प्रकार के गुणों का लगतार और इस्थाई रूप से प्रदर्शन करता है। तो ये माना जाता है कि इस प्रकार के गुण सतही शीलगुण के रूप में उसके व्यक्तित्यों में मौजूद हैं. वहीं दूसरी और जो स्रोत्र एवं मूल शीलगुण होते हैं, ये सतही शीलगुणों से अधिक महतोपूर्ण होते हैं. सामाने तोर पर ये आंत्रिक रू में इस प्रकार के गुणों को पहचानना हो, तो उसके लिए हमें उस व्यक्ति के व्यक्तित्तों का विश्लेशन करना जरूरी होगा. और इसका सबसे बड़ा उधारण है निस्वार्त भाव से काम करना. यदि व्यक्ति निस्वार्त भाव से काम करता है, तो जरूरी नही ऐसा होता है कि अलग-अलग परिस्थित्यों में वहए गुर्ण दर्शाता है और दिखाता है धर शाता है लेकिन उस चीज़ का प्रकाटी करण नहीं करता तो ऐसे में हमें विश्लेशन करने की आवशकता होगी कि क्या वेक्ती में वास्ता में वह गुण है या नहीं जब हम शीलगुणों की बात करते हैं तो केटल के द्वारा बहुत सारे ऐसे शीलगुणों को शोद कारे के दोरान बताया गया कि जिनका विकास हम छात्रों में कर सकते हैं हम जब कक्षा में देखते हैं तो सभी छात्र एक समान तो नहीं होते कुछ छात्र उत्साही होते हैं जबकि कुछ छात्र एकाकी और अकेला रहना पसंद करते हैं तो ऐसे में यदि हम एक जैसे शिक्षण विदी से उन बच्चों को पढ़ाने का प्रयास करते हैं तो चाहा कर भी हम मन वांचित रिजल्ट या परिडाम की प्राप्ति नहीं कर सकते हैं इसके अत्रिक्त कुछ अन्य गुण हैं जो छात्रों में विक्सित किये जा सकते हैं यदि बालक स्थिर है तो हम उसके अपեշ्या बालकों में सम्वेगात्मक विकास भी करने में उसको मदद कर सकते हैं कलपनावादी होना अत्वा यतार्त वादी होना तनाव युक्त होना यतनाव रहित होना ये सब वो शीलगुण है जो छात्रों के व्यक्तित्तों में विध्यमान रहते हैं लेकिन इन में से कौन सा गुण छात्रों के व्यक्तित्तों में होगा ये उनके पालन पोशन और उनके जीवनकाल की विभिन विवस्थाओं पर निर्भर करता है बालक जिस प्रकार का जीवन जीता है उसके व्यक्तितों में उसी से सम्मधित शीलगुणों का धीरे धीरे विकास होने लग जाता है और यही शीलगुण बाद में चिरिस्थाई होकर सदैब उसके व्यक्तितों में हमेशा दिखाई देते हैं कई बार व्यक्ति जो है किसी परिस्तिती वश उत्साही भी हो सकता है लेकिन कहीं बार जो है कोई दूसरी परिस्तिती या किसी प्रकार के कारे में विफलता उसको एकाकी भी बना सकती है तो ये परिस्तितीों पर निर्भर करता है कि हम किस प्रकार के शील गुणों को अपने विक्तितों में विक्सित करना चाते हैं हमारे शिक्षकों पर निर्भर करता है हमारे वातावरण पर निर्भर करता है और उसी के आनुरूप जो है हम विभिन प्रकार के गुणों का वि किया जाए यदि छात्र बहुत अधिक कल्पनावादी हो जाएगा तो सदैव डेड्रीमिंग करता रहेगा और कभी भी निर्धारित लक्षे की प्राप्ति नहीं कर पाएगा व्यभार में उन चीजों को ना तो समझ पाएगा और सदैवी अधिक से अधिक प्रयास करने पर उसको वांचित परिणाम नहीं मिल पाएगे तो इस प्रकार बहुत सारे ऐसे शीलगुण हैं जिनका हम चात्रों के व्यक्तितों में उनके व्यक्तितों का विकास करने में प्रयोग कर सकते हैं हलाकि केटल के द्वारा दिये गए इन शीलगुणों को का मापन पूर्ण और यदि उसके अभी प्रेणा को अधिक महतु नहीं दिया जाता तो कई बार बालकों में बहुत सारे गुण होते हैं फिर भी उन गुणों का सही उपयोग नहीं हो पाता फिर भी यह शील गुण सिद्धान्त एवं प्रकार सिद्धान्त व्यक्तित्तों के विकास है तू च शिक्षकों के विक्तित में कुछ नया जोड़ना हो या अपने समाज में कुछ नई चीजे संस्थापित करनी हो उन सब में ये सभी शील गुण एवं प्रकार गुण संबंदि सिद्धान्त अत्यंति महतुपूर्ण एवं उपयोगी माने जा सकते हैं धन्यवार डॉक्ट हमारे स्टुडियू में आने के लिए हार देख धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमित्रों आज की चर्चा यहीं समाप्त करते हैं अगली बार पुना किसी नए विशय के साथ में आपके समक्ष उपस्तेत होंगे तब तक के लिए नमस्कार